भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पांच साल का दूसरा कार्यकाल हासिल किया है। उन्होंने आम चुनाव को बड़े पैमाने पर जीता है। आज तक के नतीजे बताते हैं कि उनकी भारतीय जनता पार्टी भाजपा संसद की 543 सीटों में से लगभग 300 पर जीत हासिल करने की राह पर है। राहुल गांधी की कांग्रेस पार्टी की अगुवाई में मुख्य विपक्षी गठबंधन को अभी तक अपना नुकसान उठाना पड़ा है। छह सप्ताह की मैराथन चुनाव प्रक्रिया में 600 मिलियन से अधिक लोगों ने मतदान किया। वोट को आमतौर पर प्रधानमंत्री की हिंदू राष्ट्रवादी नीति पर एक जनमत संग्रह के रूप में देखा जाता था। मोदी ने न केवल एग्जिट पोल की भविष्यवाणियों को पार किया है, बल्कि प्रारंभिक परिणामों के अनुसार 2014 के चुनावों की तुलना में वोट का एक बड़ा हिस्सा भी जीता है। आधिकारिक आंशिक परिणाम बताते हैं कि मोदी की भाजपा 300 सीटें जीतेंगी, जबकि राहुल गांधी की कांग्रेस पार्टी के सबसे बड़े विपक्षी गठबंधन को 100 से कम जीतने की उम्मीद है। संसद या लोकसभा के 543 सदस्यीय निचले सदन में बहुमत प्राप्त करने के लिए एक पार्टी या गठबंधन को कम से कम दो सौ बहत्तर सीटों की आवश्यकता होती है। 2014 में भाजपा ने दो सौ बयासी सीटें जीती, 30 वर्षों में किसी पार्टी की सबसे बड़ी जीत, और अपने सहयोगियों के साथ उस संसद में 336 सीटें जीती। कांग्रेस पार्टी, जिसने उस समय केवल 44 सीटें जीती थीं, अब तक की सबसे बुरी हार, अपने सहयोगियों के साथ निचले सदन में 60 से अधिक सीटों पर नहीं आई थी। इस साल 900 मिलियन मतदाता थे जो सात राउंड की वोटिंग में भाग ले सकते थे, जिससे यह दुनिया का अब तक का सबसे बड़ा चुनाव था। चुनाव समिति चरणों में परिणाम जारी करती है। अंतिम परिणाम कुछ घंटों के बाद जाना जा सकता है।